स्वयं में समाधान के एक और नए एपिसोड में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। मैं हूं सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Knowledge Insider. दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है आपका व्यक्तित्व कैसा होना चाहिए, आपका व्यक्तित्व बोलना चाहिए। उसके ऊपर आज हमारा जो ये पूरी पूरी ऑडियो है होने वाली है। तो अगर आप किसी काम को कर रहे हैं तो सबसे पहले उस काम को ख़त्म कीजिए, फिर इस वीडियो को देखिए, या फिर आप जब फ्री होते हैं उस समय इस वीडियो को देखिए मेंटली तौर पे फ्री होने के बाद। चलिए आज का इस टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं। लोगों को अच्छी बातें सिखाने के लिए, उनको प्रेरित करने के लिए अच्छा बोलना पर्याप्त नहीं है। वे बातें आप में दिखाई देनी चाहिए। लोग आपकी बातों को नहीं सुनते हैं। कहने वाले में पात्रता कितनी है, यानी कि औकात कितनी है, उतनी ही बातें वे सुनते हैं। बल्कि कोई व्यक्ति ज़्यादा बोले भी नहीं, उसका व्यक्ति तो बहुत कुछ बोल देता है और लोग उसको सुन लेते हैं। कोई व्यक्ति बहुत चिल्ला चिल्ला कर बोलता है, लेकिन उसके व्यक्तित्व में वह बात नहीं होती तो कोई भी उसको सुनता नहीं। इसलिए अपने गले को तकलीफ़ देने से पहले अपने व्यक्तित्व को वैसा बनाओ कि जो बात आप लोगों से कहना चाहते हो वह आप में नज़र आती हो और नज़र भी पूरी तरह आती हो। ज़रा भी चूक हुई कि वह बात कहने का आपका अधिकार समाप्त हो जाता है। एक व्यक्ति लोगों को जिम्मेदारी की बातें सिखाने की कोशिश करता है, बड़ा जोर देकर वह बात कहता है, बड़ा महत्व उसका समझाता है, लेकिन खुद में कोई जिम्मेदारी नज़र नहीं आती। न उसे दिए गए समय का ध्यान रहता है, न उसमें अपना टीम के प्रति कोई जिम्मेदारी नज़र आती है। कोई भी काम बताया जाता है तो हाँ तो कर देता है, लेकिन करता नहीं है। वह कितना भी सिखाना चाहे, लोगों को जिम्मेदार बनाने की बात नहीं सिखा सकता है। कोई समय से चलना सिखाना चाहता है, लेकिन खुद समय पर नहीं आता है, तो इस विषय पर कोई भी बात करना उसका बेईमानी है। ऐसे लोग इस विषय पर ज़्यादातर चुप रहते हैं। आप कितना भी चुप रहो, लोग आपसे समय पर आना ज़रूर सीख लेते हैं। पूरे देश में आज तक किसी ने कभी नहीं बोला कि देरी से आना चाहिए, फिर भी लोगों ने एक दूसरे को देखकर सीख लिया कि थोड़ा देरी से जाना चाहिए।
कोई नशा करने वाला नशा मुक्ति की बात सिखाना चाहेगा तो कोई उससे सीखने वाला नहीं है। कोई व्यक्ति दूसरों को कहता है कि दूसरों के साथ मधुर व्यवहार करना चाहिए, लेकिन खुद बात बात पर गुस्सा कर बैठता है या दिल दुखाने वाली बातों का या शब्दों का उपयोग करता है, तो कोई भी उसकी बातों को सुनकर अपने आप में परिवर्तन नहीं ला पाएगा। इस विषय को ठीक से समझ लेना चाहिए। बोलकर चतुराई से काम बनने वाला नहीं है। कुछ लोग यहाँ बड़ी चालाकी करते हैं, कुछ बातों को तो अपनी चर्चा में ही नहीं लाते, क्योंकि उनके व्यक्तित्व में वे बातें होती ही नहीं है। कुछ बातों को वे गोलमाल घुमाकर बड़े अस्पष्ट रूप से, मतलब जो उसका रूप है वो क्लियर नहीं है कि कहना क्या चाह रहा है, बड़ा घुमावदार तरीके से और अस्पष्ट रूप से वो बोलते हैं, जिसका सीधा सीधा कोई मतलब नहीं निकल सके। बस लोगों की तारीफ बटोर ले। कुछ लोग ऐसी जगह बोलते ही नहीं हैं जहाँ के लोग उनको जानते हैं। वे अनजान लोगों के बीच जाकर बड़े आराम से झूठ का सहारा ले लेते हैं और अपने लिए तारीफ बटोर लेते हैं। ये चालाकियाँ काम नहीं आने वाली, कितनी भी चालाकी कर लो, परिणाम कुछ आने वाला नहीं है। उल्टा इससे बड़ा खतरा है, आपकी छवि खराब हो जाती है, लोग आपको झूठा समझने लग जाते हैं। छवि बनने में बड़ा समय लगता है, लेकिन बिगड़ने में बहुत कम समय लगता है। इसलिए अपने व्यक्तित्व को कुछ ऐसा बनाओ कि उसको देखकर लोग बहुत कुछ सीख जाए। बहुत सारे लोग कम बोलते हैं, लेकिन उनका व्यक्तित्व बहुत अच्छा होता है, तो लोग उनसे बहुत कुछ सीख जाते हैं। कुछ लोग बहुत ज़्यादा बोलते हैं, लेकिन उनके व्यक्तित्व में कोई अच्छी बात नहीं होती, तो उनसे कोई कुछ भी सीखता नहीं है। लोगों की तारीफ पर न जाना, लोगों की तालियों पर भी नहीं जाना, वह उनका शिष्टाचार है। असली बात परिणाम की है। परिणाम लाने हैं तो आपसे ज़्यादा आपका व्यक्तित्व बोलना चाहिए। जो भी आप लोगों से करवाना चाहते हो वह खुद ज़्यादा करो। यदि आप अपने बच्चों को या अपने डाउनलाइंस को मेहनती बनाना चाहते हो तो आप स्वयं मेहनती बनो। इतनी मेहनत करो कि आपका मेहनती होना साफ-साफ दिखाई पड़ता हो। आपके बच्चों में या पूरी आपकी पूरी की पूरी टीम में वही माहौल बनेगा और स्वतः ही वह सब सीख जाएंगे।
शायद उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि हमने ऐसा कुछ सीखा है। जब माहौल वैसा होता है तो उस माहौल में रहने वाले सभी स्वाभाविक रूप से वैसे ही बन जाते हैं। आप अपनी टीम में समयबद्धता सिखाना चाहते हैं या आप महीने के प्रथम सप्ताह में ज़्यादा काम करवाना चाहते हैं या क्वालिटी टीम वर्क पर अच्छा काम करवाना चाहते हैं, कोई भी काम हो जो भी आप टीम से करवाना चाहते हैं, सबसे पहले स्वयं उसे पूरी तरह करें और फिर टीम में वह माहौल बनाएं। टीम में निश्चित ही टीम में निश्चित रूप से वह काम हो जाएगा। दोस्तों, यह टॉपिक आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपने अगर पिछले टॉपिक्स को नहीं देखा है कि रिलेशन कैसा होना चाहिए, आपका स्वभाव कैसा होना चाहिए, है ना, तो सपने कैसे देखें, ऐसे कई सारे टॉपिक्स हमने डिस्कस कर दिया है ऑलरेडी, और न जाने और भी कितने टॉपिक्स जो है आपको आने वाले वीडियोस के अंदर मिलने वाले हैं। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते कुछ और नए इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।